YouTube app पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
चलिए आगे बढ़ेंगे, देवभूमि हिमाचल की बात करेंगे। हिमाचल सरकार उन डॉक्टर्स के खिलाफ कार्रवाई का मन बना रही है जो काम तो नालागढ़ में कर रहे हैं लेकिन रहते चंडीगढ़ में है। स्वास्थ्य मंत्री विपिन परमार ने नालागढ़ के बद्दी में कहा कि सरकार जल्द ही जांच करवा के ऐसे डॉक्टर्स के खिलाफ कार्रवाई करने वाली है। परमार ने कहा कि जल्द ही नालागढ़ में डॉक्टर्स की कमी को पूरा किया जाएगा। एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि जिन दवाओं के सैंपल बार बार फेल हो रहे हैं उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी।
तुरंत इसका काम शुरू करेंगे। मेरे ध्यान में आज ही आया कि
यदि किसी कंपनी के सैंपल बार बार फेल होते हुए नजर आए तो उसे ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाएगा। परमार ने कहा कि दवा कंपनियों के सैंपल फेल होने का मतलब है पूरे देश के लोगों के स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ करना, जिसे किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
तुरंत इसका काम शुरू करेंगे। दवाइयों बनाने वाली कंपनियों के खिलाफ हम सख्त हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई हो रही है और जिनके सैंपल बार बार फेल हुए हैं उनके लाइसेंस को भी हमने सस्पेंड किया है। और ये भी मैं कहना चाहता हूं सरकार की ओर से कि अगर इस प्रकार के और जानकारियां हमें मिलेंगी तो सस्पेंड नहीं, उनको ब्लैक लिस्ट भी किया जाएगा और हिमाचल की इस धरती पर पुनः उनको काम करने की इजाज़त बिल्कुल नहीं दी जाएगी, क्योंकि लोगों की सेहत के साथ के खिलवाड़ करने का हक किसी भी दवाई बनाने वाली कंपनी को हिमाचल प्रदेश में क्या पूरे देश में ही नहीं है।